नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel online prep में। आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण, जो आज का हमारा टॉपिक होगा, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, संज्ञा। संज्ञा आपके परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। संज्ञा को आप सभी लोगों ने पहले से पढ़ा भी है, जानते भी हैं, लेकिन आज के इस क्लास में हम लोग बहुत ही सहज ढंग से संज्ञा को पढ़ेंगे और समझेंगे। संज्ञा टॉपिक से आपके एग्जाम में कम से कम दो से तीन प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इससे आप लोग समझ सकते हैं कि संज्ञा जो टॉपिक है परीक्षा की दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण है। तो आप लोग इस क्लास को अंत तक ज़रूर देखेंगे। जो भी स्टूडेंट यूपी बीएड के पेड कोर्स को नहीं ज्वाइन किए हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, उस पर कॉल मैसेज करके जानकारी प्राप्त करके हमारी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। संज्ञा क्या है, संज्ञा की परिभाषा को समझेंगे, संज्ञा के भेद को भी जानेंगे कि संज्ञा के कितने प्रकार हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि संज्ञा क्या है। संज्ञा की परिभाषा को देखते हैं कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति या भाव का जो बोध कराता हो उसे संज्ञा कहते हैं। जैसे दिया हुआ है श्री राम, करनाल, वन, फल, ज्ञान आदि क्या है, संज्ञा है। लेकिन हम लोग समझेंगे कि व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव क्या है, उससे हम लोग संज्ञा को समझेंगे और जानेंगे। ठीक है, तो संज्ञा व्यक्ति क्या है, व्यक्ति के बारे में हम लोग देखेंगे। व्यक्ति, वस्तु, स्थान या जो भाव का बोध कराता हो वे सभी क्या है, संज्ञा है। संज्ञा यानी जो चीज़ें हमें लौकिक है, संसार में जो चीज़ें लौकिक है यानी दिखाई देती हैं, वे सभी क्या है, संज्ञा है। व्यक्ति में जैसे हो गया राम, श्याम, गंगा, राधा आदि, ये सभी क्या है, जो नाम है, नाम जैसे व्यक्ति जो नाम है, ये सभी क्या है, संज्ञा है। वस्तु क्या है, ये भी संज्ञा है। लेकिन वस्तु में जैसे क्या हो गया, किताब, किताब क्या है, वस्तु है। उसी प्रकार से कलम, कुर्सी, मेज आदि सभी क्या है, ये सभी क्या है, वस्तु है। ठीक है, मोबाइल, ये सभी क्या वस्तु। स्थान क्या होगा, जैसे वो स्थान में हम लोग जानेंगे वाराणसी, क्या है, वाराणसी, प्रयागराज, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता आदि, ये सभी क्या है, ये स्थान है, स्थान के नाम, ये सभी क्या है, संज्ञा है। भाव क्या है, भाव के बारे में हम लोग जानेंगे। भाव जैसे क्रोध हुआ, प्रेम, दया, दया क्या है, भाव है। ऊंचाई, लंबाई आदि, ये सभी क्या है? ये सभी भाव है। यानी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि का जो बोध कराता है उसे क्या कहते हैं? उसे जो है संज्ञा कहते हैं। अभी तो हमने देखा कि हमने देखा, समझा, जाना कि संज्ञा क्या है। अब आगे हम पढ़ेंगे कि संज्ञा के भेद, यानी संज्ञा में कौन सी संज्ञा है। व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा है कि जातिवाचक है कि भाववाचक, सम, समुदाय या समूहवाचक या द्रव्यवाचक। तो आप लोग ध्यान ध्यान देंगे कि संज्ञा के जो मूल रूप से जो भेद हैं, प्रकार है, वह तीन हैं। कौन कौन से हैं? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। आपका अगला जो है समुदाय या समूहवाचक, द्रव्यवाचक जो होता है वह जातिवाचक के अंतर्गत होता है, यानी जातिवाचक के प्रकार है। जब संज्ञा के कुल प्रकार पूछा जाए तो पांच हैं, वैसे मूल रूप से पूछा जाए तो संज्ञा के तीन प्रकार हैं। ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे कि संज्ञा में व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है। ठीक है, उसे हम लोग जानेंगे, उसकी परिभाषा को समझेंगे। जिस संज्ञा से किसी विशेष जाति, आप लोग ध्यान रखेंगे, किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध हो उसे जो है क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे उदाहरण दिया हुआ है, सीता, रोहतक, रामायण, गंगा, यमुना, ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब हम लोग यहाँ समझेंगे कि व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है। जैसे आप लोग देख रहे हैं कि व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी किसी व्यक्ति विशेष, किसी व्यक्ति विशेष वस्तु, किसी व्यक्ति जो है विशेष वस्तु, विशेष स्थान के बारे में जो बोध कराता हो उसे क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी किसी व्यक्ति विशेष में जैसे नाम हो गया राम, श्याम, गंगा, राधा, ये क्या है? व्यक्ति विशेष का नाम है। उसी प्रकार से किसी विशेष वस्तु जैसे किताब क्या है, कलम, यह विशेष वस्तु के बारे में बताया जा रहा है, ये सभी क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ठीक है, विशेष स्थान जो है वाराणसी, प्रयागराज, दिल्ली, मुंबई, जौनपुर आदि, ये जो विशेष स्थान हैं जिनका बोध करा रहा है, ये सभी क्या है? जो है कि व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाता है। अगला हम लोग जातिवाचक संज्ञा को देखेंगे और समझेंगे। जातिवाचक संज्ञा क्या है उसकी परिभाषा को समझेंगे कि जिस संज्ञा से किसी जाति, आप लोग ध्यान रखेंगे दिया हुआ है, किसी जाति या वर्ग विशेष का बोध हो उसे जो है क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब हम लोग समझेंगे किसी जाति या वर्ग विशेष का बोध कैसे होता है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, एक बार हम लोग उदाहरण को देख लेते हैं। पुरुष, छात्र, नारी, गौ, ब्राह्मण। अब हम लोग इससे समझेंगे कि कैसे किसी जाति या वर्ग विशेष का बोध कराता है। तो यहाँ जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देखेंगे कि जा, किसी जाति, जाति या वर्ग विशेष का, वर्ग विशेष का जो बोध कराता है उसे क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे अभी हम लोग देखेंगे नदी, पर्वत, पशु, पक्षी, ठीक है, यहाँ आदि जो है यह जातिवाचक संज्ञा। कैसे अब हम लोग समझेंगे। जैसे नदी क्या है, नदी यह एक जाति या वर्ग विशेष का बोध कराता है। नदी यानी किसी विशेष नदी की बात नहीं कही जा रही है। जैसे अभी हमने पढ़ा व्यक्तिवाचक संज्ञा में गंगा, गंगा क्या है? गंगा एक नदी का नाम है, यानी एक व्यक्तिवाचक यानी एक विशेष नदी की बात कही जा रही है तो यह गंगा है। गंगा क्या है? एक विशेष नदी की बात कही जा रही है तो क्या होगा? यह व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। लेकिन जब पूरे एक वर्ग या कह सकते हैं जाति की बोध हो, संपूर्ण नदियों के बारे में बोध हो, वह जो है जातिवाचक संज्ञा कहलाती है। यानी नदी जो है यह एक जाति की बोध कराती है जिसमें संपूर्ण नदियां हैं, जैसे गंगा हुआ, यमुना हुआ, सरस्वती हुआ, गोदावरी आदि जितनी भी नदियां हैं सभी नदियों का बोध यह करा रहा है। ठीक है, अगला पर्वत हम लोग समझेंगे कि पर्वत क्या है। पर्वत में जो है यह सभी पर्वतों का बोध करा रहा है, किसी व्यक्ति किसी विशेष पर्वत की बात नहीं की जा रही। जैसे अभी हम बात कर ले कि हिमालय, हिमालय क्या है? हिमालय जो है यह व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा, क्योंकि हिमालय तो पर्वत है लेकिन एक विशेष जो है नाम का बोध करा रहा है, विशेष एक पर्वत के नाम का बोध जो कराता कराता है वह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाता है। लेकिन सभी पर्वतों यानी सभी पर्वत के जाति या वर्ग का जो बोध कराता है पर्वत, वह जातिवाचक संज्ञा कहलाता है। जैसे इसमें सभी पर्वत होंगे, जैसे हिमालय हुआ, कंचनजंगा हुआ आदि जितनी भी पर्वतें हैं सभी जो है यह जाति का बोध करता है। पशु, पशु में किसी एक विशेष पशु का नाम, जैसे गाय, गाय क्या हो गया? गाय एक विशेष पशु का नाम है। जब कभी भी एक विशेष व्यक्ति या विशेष पशु स्थान आदि का नाम का बोध हो तो वह व्यक्तिवाचक में जाएगा। लेकिन जब संपूर्ण जाति का बोध हो, पशु यानी इसमें सभी पशु हो जाएंगे, चाहे गाय हो, भैंस हो, कुत्ता हो, बिल्ली आदि जितने भी हैं सभी पशुओं का बोध कराता है। तो यह एक वर्ग यानी एक जाति का बोध करा रहा है, तो ये जातिवाचक संज्ञा होगी। इसी प्रकार से पक्षी जो है सभी पक्षियों का बोध करा है, चाहे किसी भी प्रकार की पक्षी हो, चाहे कबूतर हो, चाहे मोर हो आदि जितनी भी कौवा हो, जितनी भी पक्षी हैं सभी पक्षियों के जाति वर्ग का बोध कराता है, वह जातिवाचक संज्ञा कहलाता है। तो आप लोग जातिवाचक और व्यक्तिवाचक संज्ञा में स्पष्ट जो है अंतर को समझ गए होंगे। अगला हम लोग समझेंगे, यहाँ आप लोग जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं क्या दिया हुआ है, भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा की परिभाषा क्या है कि जिस संज्ञा से पदार्थ या व्यक्ति के गुण, दोष, व्यापार, दशा आदि का भाव होता है, वह क्या कहलाता है? भाववाचक संज्ञा कहलाता है। जैसे हम लोग उदाहरण से समझेंगे, बचपन, बुढ़ापा, मिठास, बुराई, प्रसन्नता, घबरा घबराहट, लंबाई, भलाई आदि, ये सभी क्या है? भाववाचक संज्ञा। यानी भाव आप लोग ध्यान रखेंगे यहाँ पे, भाववाचक संज्ञा में जो है व्यक्ति के जो है भाव, गुण, दशा आदि का बोध कराता है। जैसे हम लोग देखेंगे प्रेम, प्रेम क्या है? प्रेम, क्रोध, यह क्या है? प्रेम जो है यह भाव है, मनुष्य का भाव है। क्रोध भी मनुष्य का भाव है। दया यानी दया करना या किसी पे दया करना, ये क्या है? यह भाव है। ठीक है। ऊंचाई हुआ, लंबाई हुआ आदि, ये सभी क्या है? ये भाव को प्रदर्शित करता है। यानी मनुष्य के जो भाव या गुण, दशा, धर्म आदि का जो जो है कि कह सकते हैं बोध कराता हो, वह भाववाचक संज्ञा कहलाता है। जैसे मिठास, बुराई, प्रसन्नता आदि क्या है? भाववाचक संज्ञा है। अगला हम लोग देखेंगे जो है समूहवाचक संज्ञा या समुद जिसे समुदायवाचक संज्ञा भी कहते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा, यानी यह जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। समूह या समुदायवाचक संज्ञा क्या है उसको हम लोग समझेंगे। जिस संज्ञा, देखिए समूह या समुदाय या द्रव्यवाचक संज्ञा जो है, संज्ञा के जो भेद हैं जो है उसको हम लोग सहज भाव से, सहज ढंग से हम लोग समझेंगे। काफ़ी आसान है, आप लोग बस ध्यान रखेंगे कि कैसे इसमें अंतर को स्पष्ट करें, स्पष्टता से समझ सकते हैं। समुदायवाचक में है कि जिस संज्ञा शब्द से समुदाय या समूह का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? समूह या समुदायवाचक संज्ञा। यानी जैसे ही परिभाषा से ही पता चल रहा है और उसके नाम से ही पता चल रहा है, समूहवाचक संज्ञा यानी किसी समूह का बोध कराता हो, किसी विशेष समूह का बोध कराता है। जैसे कक्षा, कक्षा क्या है? यह समूह का बोध कराता है। कक्षा यानी कक्षा में जो है किसी एक विशेष व्यक्ति या विशेष छात्र की बात नहीं होती है, कक्षा में छात्रों की काफ़ी संख्या होती है, उसी संख्या को जो है कक्षा कहा जाता है। यानी कक्षा में छात्रों की संख्या ज़्यादा होती है, इसीलिए कक्षा जो है समुदाय यानी समूहवाचक संज्ञा है। सेना क्या है? सेना जो है वह सभी जवानों का एक जो है ग्रुप यानी समूह होता है जवा, जवानों का, उसे सेना कहा जाता है। इसीलिए सेना में अनेक जवान होते हैं, इसीलिए सेना जो है समूहवाचक या समुदायवाचक है। भीड़ क्या है? भीड़, भीड़ जो है वह लोगों से भीड़ बनता है, यानी भीड़ में जहाँ काफ़ी लोग हो यानी समूह में लोग हैं उसे भीड़ है, भीड़ भी समुदायवाचक है। उसी प्रकार से सभा, सभा भी समुदायवाचक है। परिवार, परिवार भी आपका समूह या समुदायवाचक है। जैसे परिवार में सदस्यों की संख्या होती है चार, पाँच, छः, उन सभी जैसे छः परिवार की छः सदस्यों का परिवार है तो उन सभी छः सदस्यों का एक जो है समूह होता है जिसका नाम परिवार होता है, जिसे परिवार के नाम से जाना जाता है। तो परिवार क्या हो गया, वो छः सदस्यों का एक समूह हो गया, यानी इसीलिए परिवार भी आपका समूह यानी समुदायवाचक संज्ञा कहलाता है। ठीक है, अगला हम लोग देखेंगे द्रव्यवाचक संज्ञा क्या है। जिस संज्ञा शब्द से द्रव्य या धातु का बोध होता है तो वह उसे जो है द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। काफ़ी सामान्य सा जो है यह द्रव्यवाचक संज्ञा जो है है इसका, इसको हम लोग समझेंगे उदाहरण के माध्यम से। जैसे घी, तेल, हल्दी, लोहा, सोना, चांदी आदि, ये सभी क्या है, ये सभी जो है द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। ठीक है, आगे हम लोग देखेंगे, पढ़ेंगे जो है भाववाचक संज्ञा बनाना, यानी ये भी इसको समझ जाएंगे, परीक्षा में भी आपके एग्जाम में इससे प्रश्न पूछा जाता है, आप लोग इसे जानकारी के लिए भी समझ जाएंगे कि भाववाचक संज्ञा कैसे बनाया जाता है। इसे देखेंगे, जैसे जातिवाचक से भाववाचक संज्ञा कैसे बनता है, विशेषण से कैसे भाववाचक संज्ञा बनता है और क्रिया से कैसे भाववाचक संज्ञा बनता है, इसे हम लोग समझेंगे। जैसे आदमी क्या है, आदमी जो है यह आप लोग समझेंगे कि आदमी जो है यह जातिवाचक संज्ञा है। आदमी जातिवाचक संज्ञा है। जब आदमी से हम लोग भाववाचक में जाते हैं, यानी भाव को प्रदर्शित करते हैं, भाववाचक संज्ञा बनाते हैं, तो क्या हो जाता है, आदमियत। क्या बनता है, आदमियत। उसी प्रकार से गुरु, गुरु क्या है, यह जातिवाचक संज्ञा है। गुरु से जो भाववाचक संज्ञा बनता है गुरुत्व। उसी प्रकार से चिकित्सक, चिकित्सक जो है यह चिकित्सक डॉक्टर को कहे जाते हैं, यानी किसी विशेष चिकित्सक का नाम नहीं लिया जाता है, चिकित्सक से उस संपूर्ण चिकित्सक यानी संपूर्ण डॉक्टर के एक जाति का बोध हो रहा है, तो चिकित्सक भी जातिवाचक संज्ञा हो गया। लेकिन चिकित्सक से जब भाववाचक में जाएंगे तो चिकित्सक का भाववाचक क्या होता है, चिकित्सा। उसी प्रकार से युवक, युवक क्या है, युवक जो है वह जातिवाचक है। युवक जो है जातिवाचक से जो भाववाचक बनेगा यौवन बनता है। क्या बनता है, यौवन। उसी प्रकार से हम लोग विशेषण देखेंगे। विशेषण यानी जिसकी विशेषता बताई। उचित क्या है, उचित से औचित्य बनता है भाववाचक। उसी प्रकार से सुंदर, सुंदर क्या है, विशेषण है। सुंदर जो है वह विशेषण है, तो सुंदर विशेषण से भाववाचक जो बनता है सौंदर्य या सुंदरता जो है भाववाचक बनता है। उसी प्रकार से भूखा, भूखा जो है विशेषण है तो उसका भूख बनता है और सफ़ेद विशेषण से सफ़ेदी भाववाचक बनता है। क्रिया क्या है? क्रिया से हम लोग भाववाचक को देख लेंगे। क्रिया जैसे गिरना, चलना, दौड़ना, पूजना, पढ़ना, बोलना, हंसना, ये सभी क्या ये क्रिया है, ठीक है। क्रिया गिरना से क्या होगा भाववाचक? गिरना से गिरावट यानी गिरावट। चलना से चलन या चाल। दौड़ना, दौड़ना क्या है? यह क्रिया है, उसका भाव क्या है? भाव क्या निकल के आता है? दौड़। उसी प्रकार से पूजना से पूजा, पढ़ना, पढ़ना से पढ़ाई जो इसका भाव है, बोलना से बोल और हंसना से हंसी। अहम जो है क्रिया है, उससे अहंकार भाववाचक बनता है, ठीक है। तो अभी हमने देखा कि भाववाचक संज्ञा किस प्रकार बनता है जाति से, जातिवाचक विशेषण और क्रिया से। और संज्ञा की परिभाषा को देखे, संज्ञा के प्रकार को पढ़े, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, समुदायवाचक और द्रव्यवाचक संज्ञा को हमने उसकी परिभाषा को समझा और उसके उदाहरण के माध्यम से उस संज्ञा को जो है हम लोग समझा, ठीक है। तो हम आई होप आप सभी लोगों को आज का यह क्लास समझ में आया होगा। तो फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।